ओम स्रीगनी सायनम दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 अप्रेल सनीवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन तोला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोगे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परंत उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शकवे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुर्त आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रि इस समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में व्रद्दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तों बात कर लेते हैं जब कि लिए किने नेगरिटिव हो सकता है दोस्तों किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सलासे संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए सावधान रहें घर के किसी बुजुर्गों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी, डॉक्टर के पास भी जाना पढ़ सकता है, दोस्तों साती सात आपको भी अपने स्वयभाव से एगो को खत्म करना होगा, जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी, किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले, उस तो आप जल्द ही सहज हो जाएंगे, विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फाल्तु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे, अपने महत्पपूर्ण कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें, क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है, घर में भी छोटी सी बात पर एक कारण ही तनाव उत्पन हो सकता है, इसलिए जादा क्रोध करने से बचें, दोस्तों सामाजिक गति विदियों पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं, परंतु इन बातों पर ध्या दोस्तों जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें, इस से संबंद और अधिक मजबूत होंगे, प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें, किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी, घर परिवार का विभा में परेणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं, जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा, तथा घर में भी शकारातमक वातावरन बना रहेगा, दोस्तों साथ यसाथ अपनी व्यस्टता में से कुछ समय, पर कैसा रहने वाला है दोस्तों वैवसाय में अभी वर्तमान परिस्तितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभाव न लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल भहुती आ इससे आपको बहतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उम्मीद हैं दोस्तों साती सात कारेशित्र में दूसरों के हस्तोषेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादे तथा व्यवसाइक गतिविदियों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साती सात नोकरी पेशा व्यक्ति भी आफिस में कॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साती सात आज आप किसी कारणों से कारेशित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा व्यवसाइक छित्र में आपकी कारेश्चमता व्य उत्सान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उरजा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तं आव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तो आज का समय आपके स्वास्त के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशिनान आदी से निरवत्र होने के बाद काले घोडे की नाल या नाव की कील से अंगूठी बनवा कर भगवान शनिदेव का इस्वरण करते हुए अपनी माद्यमा उंगली में धारण करें या दोस्तो ऐसा करन से भगवान शनिदेव के आशिरवास से आपको जल्द ही शुब फलोक की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें वहुत या सनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शन शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शनिदेव अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यमात